कल 19 नवंबर गुरु नानक जी के प्रकाश पर्व पर प्रधानमंत्री जी ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए तीन विवादित कृषि कानून बिल वापस करने की घोषणा की। इसके बाद दो पक्ष सामने आए। एक तो वो जो जश्न मना रहे हैं, इसे किसानों की जीत के रूप में देख रहे हैं। दूसरे वो जो इसे सरकार की हार के रूप में देख रहे हैं। शायद उन्हें लगा होगा कि सरकार का कद कम हो गया और खालिस्तानी, पाकिस्तानी फलाने ढिमके जीत गए। यानी मामला भावनाओं पर आन टिका है। जहां राजनीतिक विश्लेषक इसे पंजाब, उत्तर प्रदेश के चुनाव से जोड़कर देख रहे हैं, तो वहीं कुछ को इसमें लोकतंत्र की जीत भी नजर आ रही है। आखिर क्या है पूरा मामला, कब, कहां और क्या-क्या हुआ, क्या किसान वापस लौटेंगे या अभी पिक्चर में कुछ सीन बाकी है? नमस्कार दोस्तों, Rang De Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं राजीव चौधरी। तो थोड़ा आगे बढ़े उससे पहले देखिए इस मामले में अभी तक किसने क्या कहा।
आज मैं आपको, पूरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णय लिया है।
एक कमेटी दूसरी बनेगी। जब भी किसी मसले पे भारत सरकार से बातचीत करनी हो तो वह कमेटी संयुक्त मोर्चे के लोग वो फिर बातचीत कर ले, ये ना हो कि फिर आंदोलन करना पड़े और फिर वो करेंगे। ऐसे कैसे किसान चले जाएगा घर?
ये श्रेय, इसकी मुबारकबाद पहले नंबर पर देश के लोगों को, किसानों को, दुनिया के लोगों ने जिन्होंने इस आंदोलन को समर्थन दिया, उनको श्रेय जाता है, उनको मुबारकबाद देता हूं। और मोदी जी के द्वारा इसको जो ऐलान किया गया है उसको वेलकम करता हूं।
देखा जाए तो किसान संगठन कह रहे हैं कि बिल संसद में वापस लिए जाए और आगे के लिए कोई कमेटी बनाई जाए जहां दोनों पक्ष आसानी से बात कर सके, सरकार तक अपनी बात पहुंचाने के लिए कोई माध्यम खड़ा हो, आगे आंदोलन ना करना पड़े, सड़कें जाम ना करनी पड़े। हालांकि Samyukt Kisan Morcha का कोई अंतिम फैसला इस पर नहीं आया, ये राय व्यक्तिगत भी मानी जा सकती है, लेकिन इसे भी यहाँ तक पूरा समझने के लिए एक साल पीछे चलते हैं ताकि आसानी से यह पूरा मामला समझ आ जाए। 17 सितंबर 2020 को तीन कृषि कानून लोकसभा में मंजूर किए गए थे। इसे लेकर तत्काल एनडीए भाजपा गठबंधन के बीच दरार भी दिखने लगी थी। शाम होते होते आठ बजकर उनतालीस मिनट पर एक ट्वीट करते हुए कृषि विधेयकों के विरोध में केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर ने सरकार से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन इसके बाद 20 सितंबर को हंगामे के बीच कृषि बिल राज्यसभा में पास हो गए। इसके सात दिन बाद 27 सितंबर को बिल पर राष्ट्रपति कोविंद जी के हस्ताक्षर के साथ देश को तीन कृषि कानून मिल गए।
अब यहाँ से हुआ शुरू खेल, जिसे कुछ ने इसे राजनीति तो कुछ ने सरकार का विरोध बताया। 14 अक्टूबर 2020 पंजाब के करीब उनतीस किसान संगठन जब इसका विरोध कर रहे थे तो कृषि मंत्रालय के साथ इन किसान संगठनों के प्रतिनिधियों की एक वार्ता आयोजित हुई, जो बाद में बेनतीजा रही। पंजाब में अकाली दल और कांग्रेस इससे काफी नाराज थी। इसी गहमा-गहमी के बीच करीब एक महीने से अधिक का समय गुजर गया। 24 नवंबर को 500 से अधिक किसान संगठन एक जगह इकट्ठा हुए और एक मोर्चे का गठन हुआ, जिसे नाम दिया गया Samyukt Kisan Morcha. यहाँ तक टीवी स्टूडियो से लेकर सोशल मीडिया तक इस पर इक्का दुक्का पोस्ट और चर्चा को छोड़कर किसी को इसके बारे में ज़्यादा संज्ञान में नहीं था। लग रहा था कोई बिल है, थोड़ा बहुत विरोध होगा, मामला धीरे धीरे करके शांत हो जाएगा। लेकिन 25 नवंबर को हरियाणा और पंजाब के किसानों ने दिल्ली कूच कर दिया। उनका रास्ता रोकने के लिए जगह जगह बैरिकेडिंग की गई, पानी की बौछार हुई, आंसू गैस के गोले दागे गए, यानी पुलिस और किसानों के बीच उपद्रव ने तीन कृषि कानून को विवादित और को राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय पटल पर लाकर खड़ा कर दिया। यहीं से न्यूज स्टूडियो सजने लगे। रात होते होते खालिस्तान, पाकिस्तान, आतंकवाद जैसे शब्द सुनाई देने लगे। Twitter से लेकर Facebook, व्हाट्सएप सब जगह उपद्रव की पोस्ट साझा होने लगी। आखिरकार अगले दिन 26 नवंबर तक किसान संगठन दिल्ली की सीमाओं पर आकर डट गए। विदेशी नेताओं के साथ साथ मिया खलीफा, ग्रेटा जैसी कथित सेलिब्रिटी भी ट्वीट करने लगी। यहीं से देश का आमजन दो हिस्सों में बट गया, एक कानून का पक्षधर, दूसरा कानून का विरोधी। जो कानून का पक्षधर था उसे सरकार हितैषी और विरोधी को सरकार विरोधी, देशद्रोही, गद्दार जैसे तमगे सोशल मीडिया पर आसानी से वितरित किए जाने लगे। खैर 11 दिसंबर को किसान यूनियन तीन कानून के विरोध में सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी इस याचिका को स्वीकार करते हुए तीनों कानूनों पर कुछ समय के लिए रोक लगा दी। सरकार और किसानों के बीच बैठकें होने लगी। इसी बीच तय हुआ कि शांतिपूर्वक सभी मसले हल किए जाएंगे। सरकार ने भी माना बिल में कुछ प्रावधान गलत है, उन पर चर्चा की जा सकती है, उन्हें हटाया जा सकता है। ऐसा होते होते 11 दौर की बातचीत हुई। 22 जनवरी 2021 को अंतिम दौर की बातचीत हुई थी। इसी बीच 26 जनवरी आ गई। देश अपना सब मनाने में व्यस्त हो गया। पता चला कि 26 जनवरी को किसान संगठन भी ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, इसके लिए बाकायदा उन्हें परमिशन भी मिल गई। 26 जनवरी आई, उस दिन क्या हुआ शायद ये बताने की जरूरत नहीं है। लाल किला पर कथित धार्मिक झंडा फहराने से लेकर उपद्रव हुआ, हिंसा हुई, एक बैरिकेड पर रोड एक्सीडेंट में एक किसान की मौत, व इन घटनाओं में पुलिस के काफी जवान भी घायल हुए। यानी अब kisan aandolan बन गया वैश्विक चर्चा का विषय। 26 जनवरी की घटना से हाथ अनेकों किसान आंदोलन के तंबू छोड़कर अपने अपने घर वापस लौटने लगे। टेंट खाली खाली दिखने लगे, लोग शर्मसार थे। 29 जनवरी आते आते आंदोलन खत्म कराने और भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait की गिरफ्तारी को लेकर मंच पर सुलह की बात चल पड़ी। टिकैत अपनी गिरफ्तारी के लिए तैयार हो गया। प्रशासन की तरफ से ADM city Shailendra Singh, additional SP Gyanendra Singh व अन्य अधिकारी बातचीत कर रहे थे।
लगभग इस बात पर सहमति बनती नजर आ रही थी कि Rakesh Tikait अपनी गिरफ्तारी दे देंगे और आंदोलन स्थल से धरना खत्म हो जाएगा। गिरफ्तारी देने से पहले Rakesh Tikait ने अपना पूरा परिवार गाजीपुर मिलने के लिए बुला लिया था। न्यूज स्टूडियो में खबर लगभग बनकर तैयार थी, बस चलना बाकी थी कि kisan aandolan समाप्त, Rakesh Tikait गिरफ्तार। पर इसी दौरान फर्जी देशभक्ति का चूर्ण चाटते हुए एक भाजपा विधायक नंदकिशोर अपने साथ सौ से अधिक कार्यकर्ताओं को लेकर गाजीपुर टेंट में घुस गए। मारपीट हुई। जानकारी मिलते ही Rakesh Tikait ने वार्ता बीच में छोड़ दी और मंच पर खड़े हो गए। माइक संभालते उन्होंने कहा कि हमारे खिलाफ साजिश रची जा रही है, मुझे यहाँ से गिरफ्तार कर लिया जाएगा और मेरे साथ आए किसानों को पिटवाया जाएगा। बस फिर क्या था, समाप्त होने के कगार पर खड़ा kisan aandolan फिर पुनर्जीवित हो गया जब Rakesh Tikait ने रोते हुए कहा कि मैं मंच पर ही फांसी लगा लूंगा, लेकिन अब यह मंच नहीं छोड़ूंगा। भाजपा के विधायक नीचे गुंडागर्दी कर रहे हैं और यहाँ पर प्रशासन मेरे साथ वार्ता कर रहा है। अब कोई गिरफ्तारी नहीं देंगे, गोली खाएंगे, लाठी खाएंगे, लेकिन गुंडागर्दी नहीं करने देंगे। अब आंदोलन जारी रहेगा। इसके बाद आंदोलन ने एक भावनात्मक रूप ले लिया। रातों रात लाखों की संख्या में हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान के किसान दिल्ली कूच करने लगे और 30 जनवरी की सुबह गाजीपुर बॉर्डर देश की अनेकों विपक्षी पार्टियों और मीडिया के अड्डे में तब्दील हो गया। इसे ऐसे कहिए कि 26 जनवरी को जो गेंद सरकार के पाले में थी, इसके ठीक चार दिन बाद एक विधायक की गलती से गेंद किसान संगठनों की गोद में पहुंच गई। फिर बयान पर बयान, आंदोलन में शामिल किसानों को कभी मवाली, भेड़िया, गुंडे जैसे तमगे दिए जाने लगे, जिसे सुनकर आम लोग उग्र होने लगे। मामला कृषि बिल से अधिक भावनाओं पर केंद्रित हो गया। इधर सरकार के मंत्रियों के बयान थे तो दूसरी तरफ किसान नेताओं के भी कई ऊट पटांग बयान सामने आने लगे और आंदोलन ने एक नई दिशा, नई सूरत बना ली। इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि दोनों ओर से अब यह आत्मसम्मान और जिद का अखाड़ा बन गया। 22 मई को किसानों ने काला दिवस मनाया तो इसके बाद कभी रेल रोको, कभी भारत बंद, कभी ये बंद, कभी वो बंद का दौर शुरू हो गया। भाजपा के नेताओं का उनके ही निर्वाचन क्षेत्र में विरोध होने लगा, उन्हें काले झंडे दिखाई जाने लगे, कई मारपीट होने लगी। मामला बढ़ा और 28 अगस्त को हरियाणा के करनाल में टोल प्लाजा के नजदीक तीन कृषि कानूनों पर मुख्यमंत्री खट्टर जी का विरोध कर रहे किसानों पर इस दौरान पुलिस ने किसानों पर लाठीचार्ज कर दिया, जिसमें एक किसान की मौत हो गई और कई किसान घायल हुए। इसे लेकर चार दिन तक हजारों किसानों ने करनाल में लघु सचिवालय का घेराव किया, जो समझौता होने के बाद ही खत्म हुआ। इसी बीच हुआ तीन अक्टूबर 2021 लखीमपुर खीरी कांड, जहां आरोप लगा कि देश के गृह राज्य मंत्री के बेटे ने चार किसानों और एक पत्रकारों को अपनी गाड़ी थार के नीचे रौंद दिया। इसके बाद वहां मौजूद गुस्साए किसानों ने तीन भाजपा कार्यकर्ताओं की भी पीट पीट कर हत्या की, जैसा कि मीडिया में आरोप है।
हालांकि इस मामले में योगी जी ने तत्काल गंभीरता दिखाते हुए Rakesh Tikait को लखीमपुर खीरी जाने का रास्ता दिया और मामले में विपक्ष को राजनीति नहीं करने का मौका देते हुए करीब 24 से 26 घंटे में ही इस मामले को निपटा डाला। माना जाता है कि अजय मिश्रा के इस्तीफे के दबाव के चलते ही उनके बेटे की गिरफ्तारी होने के बाद गेंद फिर से किसान नेताओं के पाले में चली गई। फिर सिंघू बॉर्डर पर सिख निहंग द्वारा हत्या और आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू होते होते 8 नवंबर को जब लखीमपुर खीरी केस में फोरेंसिक लैब एसएफएल की रिपोर्ट आई, मामला पलट गया, क्योंकि रिपोर्ट में साफ हो गया कि उपद्रव के दौरान आशीष मिश्रा की राइफल, रिवॉल्वर और अंकित दास की रिपीटर गन और पिस्टल से किसानों पर फायरिंग की गई थी। अब किसान संगठन एक बार फिर अपनी मांगों को लेकर किसान संगठनों ने 26 नवंबर को दिल्ली कूच की तैयारी कर रहे थे कि 26 नवंबर को सभी किसान दिल्ली में दाखिल होंगे। इस दौरान पीएम आवास संसद का घेराव किया जाएगा। लेकिन इससे पहले ही 19 नवंबर को प्रधानमंत्री जी द्वारा बिल को वापस लेने की बात के साथ मुद्दा करीब करीब अस्सी फीसदी हल हो गया। अब आगे क्या होगा ये कहना भी आसान नहीं है, क्योंकि दोनों ही तरफ से शायद अपने अपने मोहरे नए तरीके से दोबारा खड़े किए जाएंगे। और रही माफ़ी मांगने की बात, तो नेहरू जी ने भी संसद में माफ़ी मांगी थी। अगर किसी ने आज तक माफ़ी नहीं मांगी तो स्वर्ण मंदिर पर हमला, जिसके लिए इंदिरा जी ने माफ़ी नहीं मांगी थी। लेकिन जो लोग इसे हार या जीत के तौर पर देख रहे हैं, शायद वो नहीं जानते कि लोकतंत्र में ना किसी की हार होती ना किसी की जीत। बस यही लोकतंत्र की खूबसूरती है कि दो विरोधी नेता एक दूसरे को गाली देते देते अगले चुनाव में एक जगह गलबैया कर रहे होते हैं।